Welcome to weekly market analysis video. इस वीडियो के अंदर हम Nifty BankNifty का वीकली एनालिसिस करेंगे एंड नेक्स्ट वीक मार्केट कैसे मूव कर सकता है एंड हम किस तरीके से उसके अंदर ट्रेड्स को प्लान कर सकते हैं, इस पर डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। लास्ट वीक जो मैंने आप लोगों के साथ एनालिसिस वीडियो शेयर किया था उसमें जो मैंने आपको Nifty BankNifty के टारगेट बताए थे वीकली एंड इंट्राडे बेसिस पे, दोनों में ही आप लोगों के टारगेट अचीव हुए हैं। तो अब हमारा नेक्स्ट वीक के लिए क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा तो वीडियो को आप लाइक कर दो और चैनल पे अगर पहली बार हमारे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इस टाइप के एनालिसिस वीडियो आपसे कभी भी मिस ना हो। सबसे पहले हम Nifty का वीकली एनालिसिस कर लेते हैं, बड़े टाइम फ्रेम पर Nifty को समझ लेते हैं। देखो, जैसा कि मैंने लास्ट टाइम आपको वीकली एनालिसिस के अंदर बताया था कि मार्केट में जो नीचे की तरफ मुझे टारगेट दिख रहा है वो कहीं ना कहीं चौबीस हज़ार के आसपास एक लेवल है एंड इसके अलावा जो सपोर्ट लेवल मैंने बताया था चौबीस हज़ार एक सौ या चौबीस हज़ार दो सौ के आसपास का एक सपोर्ट लेवल मैंने आपको बताया था लास्ट हफ्ते के अंदर, ठीक है। एंड अभी हम देखें तो मार्केट डायरेक्टली एक बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ था लास्ट मंडे को एंड उसके बाद देखोगे मार्केट ने लो लगाया, लगभग चौबीस चौबीस हज़ार का राउंड लेवल नंबर था, इसको लगभग टच किया और यहाँ से एक शार्प रिकवरी देखने को मिली। पेट कैंडल की बात करें तो यहाँ पर बहुत सपोर्ट के आसपास एक हैमर कैंडल बनती हुई नजर आ रही है, ठीक है, जो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव कैंडल मानी जाती है। अब हम बात करें यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों की। देखो, यहाँ से अगर थोड़ा सा हम ब्रॉड चीज़ों को ब्रॉडली देखें तो किस तरीके से मार्केट में मार्केट काम करता है पहले हमको वो समझना है। देखो, यहाँ से अगर हम बात करें तो मार्केट में एक शार्प तेजी हुई, स्पीड में तेजी हुई, फिर मार्केट ने क्या किया, यहाँ पर होल्ड किया। एक पैटर्न देखोगे यहाँ पर मार्केट ने होल्ड किया, फिर उसके बाद यहाँ से देखोगे तो एक फिर से एक शार्प तेजी हुई यहाँ तक। अब मार्केट फिर से क्या कर सकता है तो एक फिर से यहाँ पर होल्ड कर सकता है, ठीक है। दो चीज़ें हो सकती है, या तो मार्केट देखो एक स्पीड में गिर जाए, अगर मार्केट को स्पीड में नहीं गिरना है तो फिर मार्केट क्या करता है, जनरली इस टाइप के कंसोलिडेशन में जाता है या फिर इस तरीके का पैटर्न बनाना स्टार्ट करता है। तो अब मार्केट फिर से एक तेजी हो चुकी है तो सेम चीज़ रिपीट कर सकता है। आने वाले टाइम पर आपको फिर से इस तरीके का एक बॉक्स बनता हुआ यहाँ पर नजर आ सकता है, ठीक है। ये तो हो गई बड़े टाइम फ्रेम की बात, ओवरऑल आने वाले कुछ हफ्तों कुछ महीनों की ये बात हो गई। फिलहाल मैं बात करूँ शॉर्ट टर्म की, इस हफ्ते में देखोगे तो एक काफ़ी अच्छी ग्रीन कैंडल के साथ ओवरऑल मार्केट ने क्लोज किया। कहीं ना कहीं मार्केट में गिरावट तो हुई लेकिन एक शार्प रिकवरी देकर मार्केट ने ओवरऑल कैंडल की हाई के आसपास ही मार्केट ने क्लोज किया है। अब यहाँ पर दिक्कत क्या है, जो मैंने आपको सपोर्ट लेवल बताया था तो कहीं ना कहीं अभी एक राउंड लेवल नंबर हमको दिख रहा है चौबीस हज़ार पाँच सौ के आसपास, ठीक है। 24,500 का लेवल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लेवल है, इस लेवल को मार्क करके रखिएगा आप, ठीक है। अगर मार्केट इस लेवल को हिट करने के बाद फिर से सेलिंग के लिए आता तो फिर से एक गिरावट आ सकती है, तो क्योंकि कहीं ना कहीं जो सपोर्ट एरिया था उसको कहीं ना कहीं लास्ट टाइम ये सपोर्ट एरिया था, इसको कहीं ना कहीं एक बार तो मार्केट ने ब्रेक किया ही है। जैसे चौबीस हज़ार के नीचे एक बार तो मार्केट गया, हालांकि रिकवरी कर गया लेकिन फिर से एक बार तो नीचे तो गया ही गया है, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर मार्केट नेक्स्ट वीक सिंपल चीज़ है, अगर मार्केट जो है इस हफ्ते का हाई ब्रेक करके निकलता है एंड पाँच सौ का लेवल होल्ड कर जाता है, ठीक है, जो लेवल हमको दिख रहा है जैसा कि मैंने आपको बताया 500 का लेवल होल्ड कर जाता है तो डेफिनेटली एक ग्रीन कैंडल बनती हुई नजर आ सकती है, ठीक है। ऐसा नहीं कि बहुत बड़ी बुलिश कैंडल बन जाएगी, लगभग ठीक ठाक ग्रीन कैंडल बन सकती है। सेम पैटर्न की अगर मैं बात करूं लास्ट टाइम इस टाइप का पैटर्न कहाँ पर देखने को मिला था, तो वो हम चीज़ें चेक कर लेते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर ज़्यादा पुराना नहीं देखे, जैसे यहाँ पर देखोगे एक ग्रीन रेड कैंडल बनी, उसके बाद एक ग्रीन कैंडल बनी सपोर्ट के आसपास, ठीक है, हैमर कैंडल बनी, तो सेम चीज़ मार्केट ने थोड़ा बहुत यहाँ पर रिकवरी किया, तो इस तरीके का पैटर्न मार्केट जो इस हफ्ते बना सकता है। लेकिन यहाँ पर देखें तो गैप काफ़ी अच्छा है, तो हो सकता है इस हफ्ते में ज़्यादा से ज़्यादा ये गैप फिल हो जाए, मार्केट जो हाई लगाए लगभग चौबीस हज़ार छः सौ लगभग चौबीस हज़ार सात सौ के आसपास की रेंज के आसपास मार्केट जो हाई लगा सकता है, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाला है प्रीवियस हफ्ते का जो लो है ये, ठीक है। अभी हम चलिए इसको छोटे टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं, वहाँ पर चीज़ों को समझ लेते हैं, ठीक है। अगर एक बार आवरली टाइम फ्रेम के चार्ट को भी हम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर आप देखोगे एक बहुत बड़ा गैप पेंडिंग है, तो होगा क्या, मार्केट हो सकता है इस तरीके से यहाँ से रिकवरी करे और ये जो गैप दिख रहा है इस गैप को हिट करने के बाद, क्योंकि अब ये रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाला है, तो इसको हिट करके मार्केट जो है दोबारा नीचे की तरफ आना स्टार्ट कर दे, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यार कहीं ना कहीं ये देखोगे तो ये भी एक स्विंग हाई जो है एक रेजिस्टेंस की तरह ही काम कर रहा है यहाँ पर, जो कि मैंने बताया कि फोर हंड्रेड के आसपास तो मार्केट चल रहा है, बट फाइव हंड्रेड एक राउंड लेवल नंबर होता है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो अगर इस इस लेवल को मार्केट ब्रेक नहीं करता और यहीं से अगर नीचे आना स्टार्ट करेगा तो फिर से एक बार चौबीस हज़ार के नीचे कहीं ना कहीं क्लोज करने की मार्केट कोशिश कर सकता है। चौबीस हज़ार के नीचे अगर वीकली क्लोजिंग मिलती है तो डेफिनेटली उसके बाद थोड़ा और अच्छा नेगेटिव मार्केट आपको मिल सकता है, ठीक है। सेलिंग साइड में अच्छे प्रॉफिट्स आपको बन सकते हैं पुट साइड में, ठीक है, अगर मार्केट कहीं ना कहीं चौबीस हज़ार के नीचे वीकली क्लोज करता है, ठीक है। चलिए अब हम थोड़े से लेवल्स वाइज चीज़ों को समझ लेते हैं कि हम किस तरीके से प्लान कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। अगर सिंपल अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर मंडे को मार्केट अगर साइडवेज ओपन होता है, साइडवेज ओपन होने के बाद अगर डे का हाई सिंपली ब्रेक करके निकलता है, चौबीस हज़ार लगभग चौबीस हज़ार चार सौ बीस या बाईस का लेवल है, अगर इसके ऊपर निकलता है तो हम ब्रेकआउट पर एक बार एंट्री के छोटे शॉर्ट टर्म में एंट्री के लिए प्लान कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट रहेगा 500 का लेवल, ये लेवल क्रॉस करेगा, फिर आपको मैंने बताया मेजर टारगेट क्या हो सकता है यहाँ पर 700 के आसपास का लेवल, तो ये लेवल इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। 700 500 लेवल इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि एक राउंड लेवल नंबर है, यहाँ से अगर रिवर्सल होता है तो 500 भी इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए बन जाता है, ठीक है। अदरवाइज 700 का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमारे लिए होने वाला है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसको और भी छोटे टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं, पंद्रह मिनट पर। सेम चीज़ वैसे मैं बता चुका हूँ यहाँ पर कि अगर सेलिंग साइड में बात करूँ, अगर मार्केट साइडवेज ओपन होने के बाद अगर डे का लो ब्रेक कर रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं हाई लेवल मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है, तो अगर डे का लो ब्रेक करके मंडे को निकलता है, चौबीस हज़ार तीन सौ का लेवल ब्रेक करता है, साइडवेज ओपन होने के बाद इसके नीचे हम सेल के लिए प्लान करेंगे, टारगेट रहेगा दो सौ का लेवल। नेक्स्ट टारगेट आपका लगभग आप मान सकते हो, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ, नीचे में नेक्स्ट टारगेट चौबीस हज़ार एक सौ एंड नेक्स्ट टारगेट चौबीस हज़ार के आसपास हो सकता है। सारे लेवल्स आपको टेलीग्राम में मिल जाएंगे। एंड दोस्तों आप लोगों ने हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन करके रखा है तो ये सारी चीज़ें मैं मॉर्निंग में एवरीडे लाइव मार्केट के दौरान यहाँ पर मैं शेयर करता रहता हूँ, तो आपको यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली सर्च करना है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ टेलीग्राम चैनल। ओके, तो आपको सिंपल यहाँ पर जाके सर्च करना है trading heist ऑफिशियल, ठीक है। ये सर्च करोगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, सिंपली सर्च करके ज्वाइन कर लो, बाकी लिंक आपको बायो मिल जाएगी, ठीक है। एंड दोस्तों आप लोगों के लिए मैं अभी फ्री में लाइव एफ एन ओ के फ्री में लाइव क्लासेस भी स्टार्ट कर रहा हूँ, तो आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो सिंपली आप मुझे व्हाट्सअप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। WhatsApp Number कहाँ पर मिलेंगे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, या फिर आप स्क्रीन के ऊपर इनको चेक कर सकते हो, ये नंबर है, बाकी डिस्क्रिप्शन नंबर मिल जाएंगे। क्लास की ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आपको वीडियो के एंड में एक वीडियो देखने को मिलेगा, उस वीडियो को देख लीजिएगा जो कि एंड स्क्रीन में होगा, उसको देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि आपको क्लासेस कैसे ज्वाइन करना है, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर bank Nifty के बारे में। bank Nifty को समझ लेते हैं। सबसे पहले बड़े टाइम फ्रेम पर बात कर लेते हैं bank Nifty की। अगर आप इसको मंथली वीकली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो सेम चीज़ जैसा कि हमने Nifty के अंदर चेक किया वैसा ही सेम bank Nifty के अंदर भी देखने को मिल रहा है। लास्ट कैंडल आप देखोगे यहाँ पर कहीं ना कहीं एक हैमर कैंडल बनती हुई हमको नजर आई है, ठीक है। Nifty इतने दिनों से काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा था। bank Nifty पिछले कुछ हफ्तों से कंटिन्यूसली थोड़ी बहुत सेलिंग हमको देखने को मिल रही थी या फिर मार्केट धीरे धीरे नीचे की तरफ आ रहा था, ठीक है। अभी मैं फिलहाल बात करूँ, मार्केट काफ़ी अच्छे सपोर्ट के आसपास ऑलरेडी आ चुका है। पचास हज़ार का round level number already touch कर चुका है। ऊपर के टॉप लेवल से लगभग ये मान लीजिए राउंड लेवल नंबर तिरपन हज़ार का लेवल, तो तिरपन हज़ार से लगभग तीन हज़ार पॉइंट टॉप से नीचे की तरफ हमको देखने को अभी मिल रहा है, ठीक है। पचास हज़ार के आसपास मार्केट ने भी फिलहाल यहाँ पर टच किया है, ठीक है। अभी मैं बात करूँ कहीं ना कहीं ये सपोर्ट आ चुका है, इसके पीछे का रीज़न क्या है, चलिए मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेता हूँ। देखो अगर यहाँ पर आप चेक करोगे तो मार्केट जनरली ऐसे ही काम करता है। इस ट्रेंड लाइन के ऊपर देखोगे मार्केट हमेशा आता है, सपोर्ट लेता है, फिर बाउंस करता है इस तरीके से। लास्ट टाइम भी यहाँ पर भी गया, इस पर सपोर्ट लिया एंड then फिर से मार्केट आया, इस पर सपोर्ट के आसपास आ चुका है और यहाँ पर हैमर कैंडल भी बनाया मार्केट ने, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इस कैंडल का हाई ब्रेक कर गया तो कहीं ना कहीं एक मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। लेकिन इसको हम और भी छोटे पैटर्न के हिसाब से समझ लेते हैं। छोटे टाइम फ्रेम पर कैसे काम करना है, कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है, वो उन चीज़ों को हम थोड़ा सा समझ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं छोटे टाइम फ्रेम पर बात करूँ, आवरली टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे पैटर्न वाइज अगर हम समझे तो कौन सा पैटर्न बन रहा है पहले हमको वो समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। थोड़ा सा अगर मैं जूम आउट करके आपको दिखाऊं तो अब आपको ये चीज़ क्लियर कट दिखेगी। यहाँ से अगर देखोगे तो एक शार्प तेजी हुई, उसके बाद देखोगे मार्केट इस चैनल के बीच में ट्रेड कर रहा है, ठीक है, इस तरीके से चल रहा है। तो पैटर्न वाइज पैटर्न की बात करें तो flag and pole pattern, flag and pole pattern हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है एंड जिसका ब्रेकआउट आने वाले टाइम पर कौन से लेवल पर होगा वो हम समझ लेते हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं इस पैटर्न का अगर ब्रेकआउट होगा तो कहीं ना कहीं इस लेवल के आसपास होने वाला है, जो कि लेवल हमको दिख रहा है इक्यावन हज़ार दो सौ से तीन सौ की रेंज, ठीक है। तो ये एक बहुत ही बड़ा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फिलहाल करंट लेवल पर हमको देखने को मिल रहा है, इक्यावन हज़ार दो सौ से तीन सौ का लेवल। अगर इस लेवल को ब्रेक करके निकलता है तो फिर से मार्केट जो है ऑल टाइम हाई की तरफ निकल सकता है। अगर इस लेवल को ब्रेक नहीं करता और यहाँ से रेजिस्टेंस लेता है तो यहाँ से कहीं ना कहीं फिर से हमको एक सेलिंग देखने को मिल सकती है, ठीक है। जैसा कि इस हफ्ते हमको एक बुलिश कैंडल देखने को मिली, हैमर कैंडल देखने को मिली सपोर्ट के आसपास, तो कहीं ना कहीं एक बार मार्केट जो है बाउंस कर सकता है, ठीक है। तो अगर मैं छोटे टाइम फ्रेम पर बात करूं, इंट्राडे के दौरान हम किस तरीके से प्लान कर सकते हैं मंडे को, वो चीज़ भी हम समझ लेते हैं इसी के साथ में, ठीक है।
तो यहाँ पर अगर मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट लगाऊँ और यहाँ पर हम चीज़ों को थोड़ा सा और अच्छे से समझ लेते हैं। अगर मान लीजिए, अगर यहाँ पर हम देखें तो कहीं ना कहीं मार्केट इस लेवल को तीन, तीन से चार बार इस लेवल को टच कर चुका है। लेवल कौन सा है? लगभग पचास हज़ार सात सौ के आसपास का लेवल हमको ये देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो अगर मंडे को मार्केट फिर से यहाँ कहीं साइडवेज या थोड़ा सा गैप अप ओपन होने के बाद सात सौ का लेवल या फिर इस डे का हाई ब्रेक करके निकलता है तो इसके ब्रेकआउट पर हम बाई के लिए प्लान कर सकते हैं। यहाँ पर एक अच्छा मोमेंटम इसके ऊपर देखने को मिल सकता है। तो सिंपली इसका ब्रेकआउट अगर मंडे को होता है तो यहाँ पर हम प्लान कर सकते हैं ट्रेड के लिए। टारगेट क्या हो सकता है? यहाँ से अगर सिंपली ऊपर की तरफ जाता है तो आपको टारगेट क्या हो सकता है? पहला टारगेट रहेगा फिफ्टी वन थाउजेंड का लेवल। ये लेवल अगर क्रॉस कर जाता है तो फिर मेजर टारगेट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ फिफ्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड का लेवल। ये एक सेलिंग जोन रहने वाला है। यहाँ से अगर मार्केट रिजेक्शन लेता है तो कहीं ना कहीं यहाँ से नीचे की तरफ आ सकता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ से अगर सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो हम सेल करेंगे और यहाँ से अगर ब्रेकआउट लेके रीटेस्ट करके ऊपर जाता है तो यहाँ से हमको बाइंग की अपॉर्चुनिटी भी मिलने वाली है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जोन हमारे लिए हो जाता है, ठीक है। अगर यहाँ से सेलिंग आती है तो फिर से नीचे की तरफ आएगा। अदरवाइज मान लीजिए मंडे को डायरेक्टली मार्केट साइडवेज ओपन होने के बाद डे का लो ब्रेक करता है, ठीक है। यहाँ से अगर फिर से डे का लो ब्रेक करके निकलता है तो फिर से हम सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। सिंपली अगर यहीं से सेलिंग आती है तो फिर से मार्केट कहीं ना कहीं पचास हज़ार का लेवल पहला सपोर्ट एरिया रहने वाला है। एंड अगर पचास हज़ार का लेवल होल्ड नहीं करेगा देन इसके नीचे ये कंटिन्यू कर सकता है। अगर मार्केट में शार्प सेलिंग हमको देखने को मिलती है तो कहीं ना कहीं फिर से ये लो लेवल फिर से टच कर टच कर सकता है उनपचास हज़ार छः सौ का लेवल, और इसके नीचे आता है फिर उनपचास हज़ार दो सौ का लेवल एक नीचे में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया हमको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको समझ आ गया कि मेजर कौन से जोन है जहां से मार्केट ब्रेकआउट ले सकता है और जहां से रिजेक्शन ले सकता है, ठीक है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना। एंड दोस्तों अगर आप फ्री में एफ एन ओ ट्रेडिंग सीखना चाहते हो तो आप लोगों के लिए मैं फ्री क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ। ये लास्ट वाला वीडियो आप कंप्लीट देख लीजिए, आपको सब कुछ डिटेल में समझ आ जाएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।